उत्तर प्रदेश हो या देश्विदेश, लाइफ स्टाइल हो या मनुरंजन जगत, हर खबर सबसे पहले पहुचेगी आप तक प्ले स्टोर से डाउनलोड करे हमारे मोबाइल एप अलाइफ 24 निउस को दिल्ली पुलिस ने बड़ी आतंकी साजिश को नाकाम कर दिया है दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की टीम ने धौला कुआ के पास से मुठबेण के बाद आईईडीस के साथ एक आईएस आईस ओपरेटिव को एंकाउंटर के बाद गिरफतार किया आतंकी का नाम अबु यूसुफ खान है वह लोन बुल्फ अटैक यानि अकेले ही हमला करने की फिराक में था यूसुफ कई इलाकों में रेकी कर चुका था गिरफतार किये गए आईएस आईएस ओपरेटिव को लोधी रोड में स्पेशल सेल के ओफिस लाया गया है दिल्ली पुलिस का कहना है कि जब आईएस आईएस ओपरेटिव को पुलिस द्वारा रोका गया तब वो बाइक पर था IS-IS Operative से बरामत किये गए IEDs को सुरक्षा बलो ने रिज रोड के बुद्धा पार्क में डिफ्यूस किया रिज रोड इलाके में बुद्धा जहनती पार्क के पास सुरक्षा बल तैनात किये गए है दिल्ली पुलिस का कहना है कि गिरिफतार किया गया व्यक्ति एक हाई लेवल IS-IS Operative है उसके कबजे से 30 बोर की पिस्टल, 4 जिन्दा कार्टूश बरामत किये गए है आतंकी के पास से 2 IED और एक पिस्टल मिले है IED को प्रेशर कूकर में फिट किया गया था आतंकी अबु यूसिफ खान पर अनिधाराओं के साथ गैर कानूनी गतिविदिया रोकथाम अधिनियम और विस्टोटक अधिनियम के तहत मुकदमा दर्श किया जाएगा दिल्ली पुलिस का कहना है कि पुलिस ने धौला कुआ और करोल बाग के बीच रिज रोड पर बुद्धा जैनती पार्क के पास शुक्रुवार रात करीब साढ़े ग्यारा बजे आतंकी को ग्रफतार किया वहाँ बाइक पर था बुद्धा जैनती पार्क के आजपास NSG के कमांडों तैनात किये गए है NSG और Bomb Disposal Squad IED विस्पोटक के कंटेंड की जाच करेंगे वहीं इस घटना के बाद UP में हाई एलेट कर दिया गया है नोईडा अमेटकर नगर समेत कई इलाकों और बॉर्डर पर पुलिस सख्थ चेकिंग अभियान चला रही है UP ADG Law and Order प्रशांद कुमार ने कहा कि दिल्ली में IED के साथ एक व्यक्ति के ग्रफतारी के बाद पूरे UP में भी सतरक्ता बरतने के आदेश मिले हैं DGP ने सभी फील्ड के अधिकारियों को इस मामले में सभी आवश्यक कदम उठाने के लिए निर्देश दिये हैं इसके अरावा पंजाब के तरंतारन में B.S.F. ने पाकिस्तान बॉर्डर पर पांच गुस्पैटियों को मार गिराया संदिक मुव्मेंट दिखने पर B.S.F. ने गुस्पैटियों को रोकने की कोशिश की लेकिन उन्होंने फाइरिंग कर दी जवावी फाइरिंग में गुस्पैटियों मारे गए उनके आतंकी या ड्रक तसकर होने का शक है पंजाब में मारे गए पांचों गुस्पैटियों के शव बरामत कर लिये गए हैं मौके से एक AK-47 राइफल और दो पिस्टल मिली है मुटबेड तरन तरन जिले में धल पोस्ट के पास हुई उदर कश्मीर के बारामुला में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुटबेड जारी है मुटबेड में अब तक एक आतंकी मारा गया है और सुरक्षा बलों का ओपरेशन लगातार जारी है देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल अलाइफ 24 न्यूस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें